चलिए आज बनाते हैं घर में रखी चीज़ों से ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चॉकलेट केक, जिसे बनाना काफ़ी आसान है। तो इसके लिए ना हमें एक बाउल में डालना है पीसी हुई चीनी, जो कि वन बाई हाफ कप के करीब है, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हो। अब हम इसमें ऐड कर देंगे वन बाई फोर्थ कप के करीब तेल। हमें यहाँ पे कोई स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का तेल नहीं लेना है, जैसे कि सरसों वगैरह का। अब हम इसमें फ्रेश दही डाल देंगे वन बाई थर्ड कप के करीब और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि इसमें कोई भी लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए। अब मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब हम एक छन्नी के ऊपर डाल देंगे मैदा, जो कि एक कप के करीब है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन बाई फोर्थ कप के करीब कोको पाउडर। अब हम इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून के करीब बेकिंग पाउडर और one by half table spoon के करीब बेकिंग सोडा और इसे अच्छी तरीके से छान लेंगे। और छानने के बाद अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि इस बैटर का जो कंसिस्टेंसी है ना, बहुत ही ज़्यादा ठीक है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। हमें यहाँ पे ना एक साथ दूध ऐड नहीं करना है, यानी ज़रूरत के हिसाब से दूध डालना है। जैसे जैसे ज़रूरत पड़ेगी हम दूध डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। लगभग मैंने इस बैटर को तैयार करने में आधे कप के करीब दूध का यूज किया है और अब हमारा बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार है। तो अब हम इसे अलग रखते हैं। अब हम एक बेकिंग टिन को तेल से ग्रीस कर लेंगे। आप घर की कोई नॉर्मल कटोरी भी ले सकते हो। और अब हम इसे मैदा से कोट कर देंगे। इससे ना केक बहुत ही आसानी से निकल जाती है। आप चाहो तो बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें तैयार किया हुआ बैटर डाल देंगे और इसे टैप कर देंगे। अब हम कढ़ाई में डालेंगे नमक और स्टैंड या फिर कोई भी कटोरी और तैयार किया हुआ बैटर डाल देंगे और इसे ढककर 40 टू 45 मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे बेक कर लेंगे। 40 टू 45 मिनट्स बाद अब ये बहुत ही अच्छी तरीके से बेक हो गया है। मैंने इसमें टूथपिक लगाकर भी देखा तो इसमें थोड़ा भी ये चिपक नहीं रहा था, यानी हमारा केक बेक हो गया है। तो अब हम इसे सावधानी पूर्वक निकाल लेंगे और इसे कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो अब हम बनाएंगे चॉकलेट गनाश। तो हमें एक पैन में डालना है वन बाई फोर्थ कप के करीब cocoa powder, two tablespoon के करीब कॉर्नफ्लोर और वन बाई फोर्थ कप के करीब पीसी हुई चीनी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध, जो कि मैंने एक कप के करीब डाला है। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि इसमें एक भी लम्स नहीं होना चाहिए।
अब हम गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे गैस के ऊपर डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए ना ठीक होने तक पकाएंगे। अब ये थोड़ा सा ठीक हो गया है तो इस स्टेज पे हम डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब बटर और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो अब हमारा बहुत ही ज़्यादा चॉकलेटी चॉकलेट गनाश बनकर तैयार है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए अलग रख देते हैं। अब हम आते हैं केक की तरफ। तो अब हमारा केक भी ठंडा हो गया है तो अब हम इसे थोड़ा सा टैप करके डिमोल्ड कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक जाली वाले स्टैंड के नीचे एक प्लेट डाल देंगे और इसके ऊपर से ये केक डाल देंगे। और अब हमारा चॉकलेट गनाश भी ठंडा हो गया है तो इसके ऊपर से हम डाल देंगे और जो भी चॉकलेट गनाश गिरेगा ना वो इस प्लेट में ही गिरेगा। अब हम इसके ऊपर से डाल देंगे ग्रेटेड चॉकलेट। मैंने यहाँ पे डेयरी मिल्क चॉकलेट को ग्रेट करके ले लिया है। आप अपने मनपसंद की कोई भी चॉकलेट डाल सकते हो या फिर आप इस केक को अपने मनपसंद के अनुसार से डेकोरेट कर सकते हो। अब हम इस केक को कम से कम 30 मिनट के लिए फ्रीज कर लेंगे और 30 मिनट बाद अब हमारा super tasty super yummy chocolate cake बनकर तैयार है। तो आप भी इस केक को ज़रूर से ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलो बाय।